Desi Agro में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको desi jugad से पानी देने का सिस्टम दिखा रहे हैं, जो बहुत ही कम कॉस्ट में तैयार हो जाएगा। ये होममेड तरीके से बनाई हुई मशीन है, देसी मशीन बोल सकते हैं आप। देख सकते हैं बीच में एक खाली पाइप है और इसके साइड में दोनों तरफ भाई ने लगवा दिया है। बीच की पाइप तीन इंच की है और साइड साइड की जो चार पाइप आप देख रहे हैं ये सवा इंची के आसपास की पाइप है। पीछे के साइड में भी ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। अब इससे क्या होगा कि पतली पतली पाइप्स लगा रहे हैं, देख सकते हैं आप, तीन पाइप्स ऑलरेडी लगा चुके हैं, चौथी अभी इसके बाद लगा देंगे। और जो मेन पाइप है जहाँ से पानी आएगा वो सेटअप वहाँ से किया हुआ है, वो डायरेक्ट इस साइड में लगा के बांध दिया जाएगा, बराबर भाई ना। इस साइड में बांध देंगे और एक साथ चार जगह पानी देंगे, चार पाँच जगह पानी इससे आराम से दे सकते हैं। वो मैं अभी थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगा जब स्टार्ट हो जाएगा ये। ये प्रोसेस इसलिए बनाया गया जिससे पाइप्स देख सकते हैं आप, एक साथ चार कियारियों में आराम से, पांच कियारियों में आराम से पानी दे सकते हैं। ये बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप चाहें तो इसको घर पे बनवा सकते हैं, बना के आराम से आप इससे पानी दे सकते हैं। जैसे अभी देख सकते हैं यहाँ पे प्याज रोपी गई है एकदम ताज़ी। तो ये कियारियाँ आप देख सकते हैं, तो एक साथ ये चार कियारियाँ कवर करेंगे, सब में सामान्य रूप से पानी जाएगा, मतलब एकदम लिमिटेड पानी जाएगा जितना जाना चाहिए। और सारे खेतों में कहीं पानी ज़्यादा भी नहीं होगा, आराम से दे सकते हैं, फिर घुमा सकते हैं। तो एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। अभी जब ये स्टार्ट होगा तो स्टार्ट होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे ये पूरा प्रोसेस काम करता है। आप चाहें तो इस तरीके का अपने घर पे बनवा सकते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं पड़ेगा। अगर खाली पाइप्स आपके पास पड़ी हुई हैं, तीन इंची, चार इंची, पाँच इंची की भी है, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। सेम प्रिंसिपल पे काम करेगा, सेम प्रोसेस से बनेगा। desi jugaad system है पूरा ये। आराम से बनाइए और पानी दीजिए। पाइप का साइज़ मोटा भी कर सकते हैं, साइड वाली पाइप जो हैं, जो सवा इंची की हैं उसको आप दो इंच की भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। और एक साथ आप चार जगह पाँच जगह पानी आराम से दे सकते हैं। काफ़ी सफल टेक्निक लगी मुझे, इसलिए मैं इसकी वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये चार इंच की फुल पाइप है जिससे मेन पानी सप्लाई, वाटर सप्लाई आएगा। और देखिए ये जो बीच की पाइप है तीन इंच की है, इसको बांध रहे हैं। और कमाल का सेटअप इन्होंने किया है कि सवा इंची की पाइप लगी हुई है, तो इस पाइप पे लोड नहीं पड़ेगा, मतलब पानी अगर निकलेगा तो पाँच इंची का पानी निकल जाएगा और चार इंची का पानी आ रहा है। और अगर इससे ज़्यादा लोड पड़े तो आप अपने इंजन की स्पीड कम कर सकते हैं। इस तरीके से सेटअप किया है ताकि इस पाइप पे लोड ना पड़े, नहीं तो फट सकती है पाइप। इस तरीके से पूरा सेटअप किया हुआ है। बस इसको बांधने के बाद अब इसको स्टार्ट किया जाएगा, फिर आगे का प्रोसेस मैं आपको स्टार्ट करने के बाद दिखाता हूँ। इसका यूज़ आप गेहूं की फसल में स्टार्टिंग के टाइम में पानी देने के समय भी कर सकते हैं। उसके लिए करना क्या होगा, जैसे ये पाइप्स अभी सेटअप कर ली गई है, और जिसका आगे वाला जो पूरा सेक्शन है जहाँ से पानी निकलेगा वहाँ पे एक फुहारे वाला टाइप का सेटअप होता है, उसको लगा के और जब स्टार्ट करेंगे तो पूरे खेत में छिड़काव कर देंगे। इससे क्या होगा कि एकदम लिमिटेड पानी आप अपने खेत में दे पाएंगे। तो एक तरीके से देखें तो desi jugaad वाला अपना रेन drip irrigation system भी इसको कह सकते हैं। तो अभी थोड़ा और कुछ रह गया है खेत, वो सब अभी रोपा जाता है, उसके बाद पानी स्टार्ट करेंगे। इसके आगे का प्रोसेस मैं आपको उसके बाद दिखाता हूँ।
तो हमने पानी स्टार्ट कर दिया है, पानी जा रहा है। अब हम आपको दिखाते हैं प्रोसेस कैसे काम करता है। तो ये देखिए, पानी निकलना शुरू हो गया। इसमें से भी पानी निकलना शुरू हो गया। देख सकते हैं आप, पानी का फोर्स देख सकते हैं आप। यहाँ देखिए, और यहाँ पे भी देख सकते हैं आप। इस तरीके से पूरे खेत में आराम से आप पानी का छिड़काव कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से पानी का फोर्स देख सकते हैं आराम से आप। सवा इंच की पाइप है और फोर्स देख सकते हैं। ये देखिए इतना फोर्स है। ये पूरा सेटअप करके आप आराम से खेतों में पानी दे सकते हैं। बस एक चीज़ का आप ध्यान दीजिए कि पाइप कहीं मुड़ी हुई ना हो, क्योंकि इससे पहले हम जब कर रहे थे तो पाइप थोड़ी मुड़ी हुई थी, तो यहाँ पे पाइप पे ज़्यादा लोड पड़ गया तो फट गया। जो मैंने आपको पहले बताया था कि पाइप का विशेष ध्यान दें, अगर ज़्यादा पानी आ रहा है तो उसका फोर्स कम कर दें। इस तरीके से ये पूरा प्रोसेस काम करता है। तो आप देख सकते हैं पानी का पूरा सिस्टम आराम से आप चार कियारियों में एक साथ पानी दे सकते हैं एक फ्लो में। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें Desi Agro. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।